आप सुन रहे हैं सहर वित कामिनी खन्ना पुर्षूत्तम हो आप ही गुरूं के गुरू हो सिद्ध हो बुद्ध हो और सकंद के विनायक भी आप हो हर प्रकार की नदियों को पावन करने वाले आप ही हो संसार को पावन करने वाले भी आप ही हो सूप्रफाद, सूप्रफाद, सूप्रफाद मैं कामिनी करना सहर करके मैं आप सभी के साथ इस दिन की दे रही हूं मंगल में बधाईयां बधाईयां जी बधाईयां आग 17 अगस 2013 चंद्रमान सिंग राशी में अहुरात्र नक्षत्र है मघा केतु का शाम 7 बच के 57 मिनिट तक उसके बाद पुर्वा फालगुनी शुक्र का नक्षत्र नीज श्रावन मास का आरंब हो गया आज सूरिय मघा नक्षत्र सिंग राशी म प्रवेश करेंगे आज दो पहर एक बच के तिस मिनट तक थोडी ही देर में हम जानेगे में से लिए कि मिन राशी ।र क्या प्रभाव पड़ाश बड़ा सूर्यके सिंग राशी में जानी चाहे प्रवेश राशी फजने के आपको बहुत वैदा होगा आपके माइंड एकदम फ्रेश हो जाएंगे और सही दिसिजन्स होंगे बड़े-बड़े काम बुद्धी मत्ता के कारण मिलेंगे आपके बच्चों से रिलेटेड समस्या हैं खत्म होंगी गायत्री के जाब करने से फाइदा दुग ना हो सकता है आपके लिए अब सारे काम घर से रिनुवेटेड से रिलेटेड माता पक्षे से रिलेटेड प्रापटी वाहन से रिलेटेड बनते नज़र आते हैं थोड़ा बहुत अगर किसी कोहार्ट की परिशानी थी तो उनका डाइगनोज हो जाएगा यात्रा पर निकले तो बहुत फायदा होगा साथ-साथ में यह भी समझ लिजे के छोटे भाई बैनों से फायदा जादा होगा उनसे कोई मन मुटाब तो खत्म होगा और साथ-साथ उनकी उन्नती भी होगी आपकी भी उन्नती होगी करक राशी आपके कई सारे काम परिवार वाले बनाएंगे, बुलने चालने से related कोई काम है तो उनमें उनती होगी, संचित धन बढ़ेगा, परिवार में खुशी च्छाएगी सिंह राशी आपके personality में बहुत साधा निखार, आपके कुछ ऐसे काम जो personality से related थे ये भी समझ लीजिए कि government related काम औहदे इनमें भी increment हो सकता है और court cases विवाद खत्म हो सकते हैं कन्या राशी केसे विवाद से मुक्ति मिल सकती है, आपके foreign से related काम, विदेश्यों से related काम बन सकते हैं, खर्चे कंट्रोल में आएंगे और विरसाय बढ़ सकता है, उच्च कोटी के प्रेम संबंदब बन सकते हैं तुला राशी कई सारे काम गौर्मेंट से related, कागश्पत्रों से related, या आपकी नोकरी से related, बनते नजर आते हैं, अगर आपने इता भी निता हैं, तो भी नाम होगा भड़े-बड़े काम बनेंगे आपके जो आपके यात्राओं में होने थे, और उच्च कोटी की यात्राएं होंगी बड़े-बड़े अनुबंद होंगे आपके नहीने काम आफ़र होंगे, यात्राओं में आनन्द आएगा मकर राशी कुम्भ राशी कई-कई बड़े अनुभंद मिलेगे लोन से मुक्ती और मामा पक्ष से फाइदा होगा सूरिका सिंग में प्रवेश सबसे ज़्यादा सोहराय सिंग राशी वानों को पहुँ बारा हो गए इनकी तो सारी उंगलियां घी में और सिरकडाई में हो गया बड़े से बड़े काम बना सकते हैं नेता भी नेता बन सकते हैं गौर्मेंट रिलेटेट कामों में इनको फाइदा होगा और साथ साथ इनके नौकरी वगरा लगने के पूरी संभावनाएं हो जाएंगी मुबारक हो मुबारक हो सूप्रभाद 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 मैं कामी निखरना सहर करकर मैं आप सबी के साथ आए जानते हैं हम के कुम्भराशिवानों की प्रेम काहानी 2023 में क्या कह रही थी अब उतरार्द में क्या कहीगी तो कुम्भराशिवालो ये अभी बिगड़ी है प्रेम कहानी जो चार नॉमबर तक सुधरेगी तक तक आपको एकदम कम बात करनी हैं, स्पेस बना के चलना है, अनाप्शना आप बोलना नहीं है, तब्यत समालनी है, अपनी भी और अपने प्रेमी के भी, तो आएए किसी एक की समस्या का समाधान इश्क्रपा से किये देती हूं, शिरी रतनाकर जी सतना से कहते हैं, निया घर लेना कब तक हो पाएगा नंबर दिया है 17, रतनाकर जी आप निया घर ले सकते हैं, अभी थोड़ी ही दिनों में चर्चा चलेगी 15 अगस्त के बाद, तो आप चलिए पु कारिकर में जिसका नाम है सेर,